ओम नमस्ते, मैं साध्वी देवसत्या, विचार क्रांति में आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन। हमारा जो जीवन है ये हमारे विचारों का ही परिणाम है। हमारा जीवन हम जैसे सोचते हैं, हम जैसे विचार करते हैं, हम जैसे चिंतन करते हैं, उसी का ही परिणाम हमारा जीवन होता है। हम आज कितने सुखी हैं, कितने दुखी हैं और हम कितने सफल हैं, कितने असफल हैं, इस सब के पीछे हमारा जो विचार काम करता है। हम किसी और को दोषी नहीं ठहरा सकते। हम अपने आप को जब जाने, अपने विचारों को जब पहचानते हैं, अपने ऊपर जब हम काम करते हैं, तब हमें पता चलता है कि इसका 99% हम स्वयं इसके जिम्मेदार होते हैं। एक दो परसेंट, पाँच परसेंट आप मैक्सिमम मान लीजिए कि दूसरे के ऊपर या माहौल पर या अंदर बाहर के इन्वायरमेंट पर का असर पड़ता है, लेकिन वो हमें और ज़्यादा मजबूत बनाता है। लेकिन वो मजबूत कब बनाएगा? जब हमारे विचार, हमारे अंदर का जुनून, हमारे अंदर की ताकत जब हमें उसके अगेंस्ट काम करने के लिए कहेगी। जैसे हमारा विचार, अगर हम सात्विक हैं, हम मनुष्य कई प्रकार से हम सोच सकते हैं। अगर हम सात्विक हैं तो हम हर एक कार्यों को, हर एक बातों को, हर एक सिचुएशन को हम पॉजिटिव से लेंगे, पॉजिटिविटी हमारे अंदर रहेगी। अगर हम राजसिकता में जिएंगे तो उसमें थोड़ा सा गड़बड़ भी हो सकती है हमारे सोचने में। हम दूसरे पर आरोप भी लगा सकते हैं, हम बहुत क्रोधी हो सकते हैं, हम बहुत बेचैन से हो सकते हैं, हम बहुत बौखलाए हुए से हो सकते हैं। ये राजसिकता का गुण होता है। अगर हम तामसिकता में जी रहे हैं, आलस्य में जी रहे हैं, तो हमें किसी फिर हम बिल्कुल आलस्य में, प्रमाद में हम सोए हुए रहते हैं। ना हम, ना हमें किसी पर क्रोध आता, ना हम किसी पर गुस्सा करते, ना हम किसी जीवन के बारे में, ना अपने, ना देश, ना दुनिया, ना किसी के बारे में हम नहीं सोचते। हम सिर्फ और सिर्फ खाना मिल जाए और सोना के लिए मिल जाए, ये तामसिकता, पशुता की ज़िंदगी में हम जीते रहते हैं। तो हम तीन प्रकार से जीते हैं। हम मनुष्यों का स्वभाव जो होता है वो सात्विकता का होता है, लेकिन ये सात्विकता का माहौल बनाने के लिए हमें अपने अंदर, अपने विचारों में सात्विकता लानी पड़ेगी। उसके लिए हमें खुद से कोशिश करनी पड़ती है, हमें खुद से हमें ताकत लगानी पड़ती है, हमें खुद से उत्साह बनाना पड़ता है। अपने अंदर काम करने के लिए हमें खुद मेहनत करनी पड़ती है, कोई दूसरा हमारे ऊपर मेहनत नहीं कर सकता। अगर कोई करता भी है, जैसे बचपन में माँ करती है हमारे ऊपर मेहनत, माँ पिता हमारा घर परिवार हमारे ऊपर मेहनत करता है। हम फिर थोड़ा बड़े होते हैं तो हम जब बाहर निकलते हैं तो हमारे गुरु, हमारे दोस्त, अच्छे दोस्त अगर मिलते हैं, अगर अच्छा गुरु हमें मिलता है तो वो हमारे ऊपर मेहनत करते हैं। कई लोग हमारी मदद करते हैं, लेकिन याद रखना, मदद कब लोग करेंगे? जब आप अपनी मदद स्वयं करोगे। अगर आप अपनी मेहनत नहीं करते ना तो कोई दूसरा आपके ऊपर मेहनत नहीं कर सकता, नहीं हो सकता। जैसे अगर आप खुद ही अपने ऊपर काम नहीं कर रहे हो तो कोई दूसरा कितना भी काम करेगा वो आपको कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा, आपका उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। तो इसलिए हमारा जो जीवन, हम मनुष्यों का जो जीवन है, ये हमारे विचारों का परिणाम है। इसलिए हमें विचार कैसे रखने चाहिए? सात्विक रखने चाहिए। हम जब सात्विक विचार रखते हैं, आचार्य चाणक्य ने चंद्रगुप्त को बहुत खूब सुंदर बात बोली है कि आत्मज्ञान से बढ़कर कोई आनंद नहीं। अगर आपके अंदर आत्मज्ञान है, अगर आपके अंदर एक ठहराव है, आपके अंदर एक धैर्य है, आपके अंदर एक साहस है, आपके अंदर एक सच्चाई सनातन धर्म के प्रति, के धर्म के रास्ते पे चलने का अगर आपके अंदर जुनून है, आपके अंदर उत्साह है, तो फिर आप सात्विक होंगे। और सात्विक जब आपके विचार होंगे, सात्विक आपका जीवन होगा और सात्विक आपका भविष्य होगा। तो हमारा भविष्य हमारे कर्मों से ही बनता है। तो हमारे हाथ में ही है सब कुछ। अगर हम अगर अभी तक अगर कुछ नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं। जिस क्षण से हम जागते हैं, जिस क्षण से हम जागरूक होते हैं, जिस क्षण से हम चलना सीख लेते हैं, जिस क्षण से हम चलना प्रारंभ कर दें, उसी क्षण से हमारा जीवन का विकास शुरू हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है। तो हम देर हो गई कोई बात नहीं, उसकी चिंता ना करें। आज से ही हम प्रारंभ कर सकते हैं कि हम अपना निर्माण हम खुद करेंगे, हम अपना विकास हम खुद करेंगे। तो आचार्य चाणक्य ने चंद्रगुप्त को ये बात कहते हुए कह, समझा रहे हैं कि चंद्रगुप्त देख, तेरे अगर आत्मज्ञान है तो उससे बड़ा कोई आनंद नहीं है। और कोई आनंद आप ढूंढते फिरोगे लेकिन आपको आनंद कहीं और दिखाई नहीं देता। ये चीज़ें ऐसी हैं, ये जीवन ऐसा है, कहीं आप इसको करोड़ों रुपए भी पैसे लगा करके भी खरीदना चाहो ना, तो आपको श्रेष्ठ जीवन कभी नहीं मिल सकता।
ये इतना कीमती जीवन है, इसका कोई कीमत ही नहीं है। आप किसी भी वस्तु से इसकी कीमत आंक ही नहीं सकते। तो चाहे आप पूरा धन दौलत सब कुछ भी लगा करके और किसी से श्रेष्ठ जीवन खरीदना चाहो कि मेरा जीवन बहुत श्रेष्ठ बन जाए, मेरा जीवन बहुत पवित्र बन जाए, मैं महान बन जाऊं, कोई आप किसी और से खरीद लो, ये बिकने वाली वस्तु नहीं है कि मार्केट में कुछ बिकने वाली वस्तु है और आप इसको खरीद करके लेकर के आ जाओ। तो इसको हमें स्वयं ही बनाना होता है, हम इसके कारीगर स्वयं ही हैं और इसमें जो सब कुछ हमें दे करके रखा है भगवान, हमें सब कुछ अगर एक डीप में सोचा जाए तो भगवान ने हमें सब कुछ दे रखा है। एक जैसे तीन पात्र हैं, उन तीनों पात्र में एक में अमृत भरा है, एक में जहर भरा है, एक में और कुछ गंदगी भरी हुई है। तो अगर इन तीनों पात्र को हमें चॉइस करना है कि हमें कौन सा, सेम आवरण तो सेम, तीनों का आवरण सेम है, लेकिन हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम अमृत वाला पात्र उठाते हैं, जहर वाला उठाते हैं, गंदगी वाला उठाते हैं और कचरा मल वाला उठाते हैं। वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। और इसकी बुद्धि भी हमें भगवान ने दे रखी, सब कुछ भगवान ने हमें दे रखा है, बस उसको हमें चलाना है। और जब हम उसको चलाने में ही हम फेल हो जाते हैं, हमें कोई और, हम कोई बनाने का मतलब, अपने जीवन बनाने का मतलब ऐसा नहीं है कि हम, हम कुछ और बना रहे हैं। ये यंत्र इतना सुंदर भगवान ने हमें ये शरीर रूपी यंत्र दिया है। हम आंख बना रहे हैं, आंख नहीं बना सकते हम, हम शरीर का कोई भी अंग नहीं बना सकते, अंग तो दूर की दूर, बाल, एक बाल का टुकड़ा, एक नोक नहीं बना सकते, एक नाखून की नोक नहीं बना सकते। हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं है, लेकिन जितनी ताकत है उतनी तो लगाएं। हमारे अंदर जो हमें भगवान ने जो हमारे लिए कार्य छोड़ दिया है उस कार्य के तो करें, बाकी तो सब कुछ कर कर के दिया है ईश्वर का। इसीलिए तो हमारी परंपरा में, इसीलिए तो हमारी इस संस्कृति में, हमारे सनातन धर्म में ईश्वर का जो हमें दे, हम जगत में हमें अगर कोई थोड़ी सी वस्तु दे देता है, कोई हमें हमारे ऊपर उपकार कर देता है, तो हम उसका आभार व्यक्त करते हैं। करते हैं कि नहीं? थैंक यू जरूर बोलेंगे, धन्यवाद जरूर बोलेंगे और उसके बदले में उसका जरूर हम उपकार करेंगे, हम उसकी हेल्प करते हैं, उसकी सहायता करते हैं। तो इससे भगवान ने तो हमें इतना सुंदर यंत्र दे दिया है, इतनी सुंदर बुद्धि दे दी है, इतना सो सब कुछ दे करके भेजा है और कहा इसको बना लो, इसको चला लो।
और जब अगर हम इसको चलाने में भी फेल हो जाएंगे तो भगवान हमें कभी माफ़ नहीं करेगा। तो इसलिए हमें उसका धन्यवाद करते हुए, उसके गुणों का बखान करते हुए, जैसे हम कहते हैं कि धर्म के मार्ग पर चलो, पूजा पाठ करो, सत्य के मार्ग पर चलो। पूजा पाठ करना, धर्म के मार्ग पर चलना, पूजा पाठ क्यों करना? भगवान का स्मरण करना। आप अधिकतर महापुरुषों को सुनते हैं, जो ऋषि हुए, जो महापुरुष हुए, वो अधिकतर भगवान का जप करते हैं, यज्ञ करते हैं, तप करते हैं। क्यों करते हैं? भगवान को आवश्यकता है क्या? नहीं, भगवान को आवश्यकता नहीं है। भगवान को क्यों चाहिए? आप उनके सामने हाथ जोड़ो, उनको स्मरण करो, उनका जप करो, उनको क्यों चाहिए? आपको चाहिए, हमें चाहिए। हम अपने लिए करते हैं, हम जप करते हैं, तप करते हैं, ध्यान करते हैं, यज्ञ करते हैं, जो कुछ भी हम करते हैं भगवान के नाम से करते हैं, लेकिन वो उसका फल हमें मिलने वाला है। हम भगवान को कुछ नहीं मिलने वाला, भगवान को कुछ चाहिए नहीं, वो तो पूर्ण है। पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। वो तो पूर्ण है और उसका बनाया हुआ हम भी पूर्ण हैं, लेकिन पूर्ण कब होंगे? जब हमारे विचार, हमारा चिंतन, हमारा मनन जब हमें कहेगा कि तू पूर्ण है, तू भगवान की संतान है। तो हम अधिकतर हम अपने आप को अकेलापन महसूस करते हैं। अगर हम अकेलापन महसूस करते हैं तो समझो आप दरिद्रता पे जी रहे हो, महान दरिद्रता पे जी रहे हो। क्योंकि अकेलापन कौन होता है? जो जिसका कोई होता नहीं है, जिसका कोई संबंध नहीं है। हमारा तो भगवान के साथ संबंध है, हमारा तो हमारा तो पिता भगवान है जो हमें चला रहा है, जो कुछ हमें दे रहा है, जो हमें सगे संबंधी हमारे पास होते हैं, हमें देते हैं, हमसे बातें करते हैं, वो अपने हो जाते हैं। लेकिन हम तो भगवान के, हमें भगवान ने बहुत कुछ दिया है और दुनिया क्या दे सकती है? दुनिया तो खुद उसको चाहिए सब कुछ। तो हम अपने जीवन को बहुत श्रेष्ठ बना सकते हैं, लेकिन हमें सबसे श्रेष्ठ बनाने के लिए हमें अमृत वाला, सात्विक वाला कलश उठा करके उसको अपने पास में रखना होगा। उसको पूजा रूपी कलश को, पाठ रूपी कलश को, तप रूपी कलश को और जप रूपी कलश को अपने पास रखना होगा। और जब हम अपने पास रखेंगे, हमारा जीवन बहुत श्रेष्ठ बनेगा और हम बहुत महान बनेंगे। हर एक मनुष्य की जो वास्तविक और जो एक अंदर की मांग होती है, मूल मांग होती है, जो हमारा वास्तविक स्वभाव होता है, वो होता है सात्विक तौर पर चलना। हम समझते हैं कि हमें, हम अच्छा काम करें और हर एक बच्चे के अंदर बचपन से लेकर के और बड़ों तक भगवान ने क्या सही है क्या गलत है, आप चाहे पढ़े लिखे हो, चाहे आप बड़े विद्वान हो, चाहे कुछ भी हो या ना हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आप अपने जीवन को अगर आत्मज्ञान पर चल रहे हो, आप अपने आत्मा की सुन रहे हो, और तो आपसे बड़ा कोई आनंद हो ही नहीं सकता, आपसे बड़ा कोई सुखी हो ही नहीं सकता। क्योंकि बचपन से ही बच्चा जो सीख, उसको चाहे कुछ भी मत सिखाओ, लेकिन वो जरूर सीख जाएगा। अगर उससे पूछो कि क्या धर्म के मार्ग पर चलना चाहिए, क्या झूठ बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए, तो बच्चा जरूर कहेगा कि नहीं बोलना चाहिए झूठ, झूठ नहीं बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए, दूसरों को सताना चाहिए, नहीं सताना। कुछ भी नहीं आता उसको, बिल्कुल छोटा सा बच्चा है, उसको बोलना भी नहीं आता, फिर भी वो जानता है इन बातों को। तो जब हम बचपन से ही भगवान ने हमारे अंदर ऐसी प्रोग्रामिंग कर करके भेजता है, हमें हमारे अंदर प्रोग्रामिंग कर देता है, ऐसे हमें उपहार, ये इतना उपहार दे देता है, तो फिर हमें किस बात की कमी, किस बात का अकेलापन? भगवान है ना हमारे साथ। तो अगर हमें अकेलापन महसूस हो रहा है तो हम दरिद्रता पे हैं। अगर हमें अकेलापन नहीं, हमें बहुत, हम अपने साथ में हैं, हम बड़े उत्साह में हैं, भगवान हमारे साथ में है, पूरी दुनिया हमारे साथ में है। अगर भगवान का साथ ले लिया तो पूरी दुनिया हमारे साथ में है। जब ऐसा भाव हमारे अंदर होता है तो हम बहुत सात्विकता में जी रहे हैं। देखो, इसको पहचानो ऐसा, अगर आप अकेले रहना सीख जाओ ना, दुनिया का, का काम करो। परम पूज्य एक देहरादून में डूमेट आश्रम में गुरुदेव जी के वहाँ पर गुरुदेव गए थे, तो वहाँ पर गुरुदेव जी ने कहा कि जीवन का क्या सार है, तो गुरुदेव ने यही कहा था कि संसार की सेवा करो और ईश्वर का जप करो, है ना। प्रेम, संसार की सेवा और प्रेम केवल ईश्वर से। प्रेम जगत से प्रेम नहीं कर सकते, जगत की सेवा कर सकते हैं, जगत की सहायता कर सकते हैं, इस संसार रूपी इस शरीर से संसार का काम कर सकते हैं। लेकिन प्रेम जहाँ करना है, जहाँ हमें सुखी रहना है, जहाँ हमें आनंद में रहना, आनंद का सागर तो ईश्वर है, तो हमें आत्मज्ञान में जीना है। तो आचार्य चाणक्य ने चंद्रगुप्त को बताते हुए कहते हैं, चंद्रगुप्त सुन, आत्मज्ञानी अगर है तू, अगर तेरे पास आत्मज्ञान है तो तेरे से बढ़कर सुखी कोई नहीं हो सकता। अगर तू कामुकता में जी रहा है तो तेरे से बड़ा कोई शत्रु नहीं हो सकता। अगर तू शरीर सुख के लिए जी रहा है तो तेरे से बड़ा कोई शत्रु नहीं हो सकता। तो हमें कामुकता में, हमें शरीर सुख में, जब हम इनमें जीते रहते हैं तो वो हमारे लिए शत्रु बन जाता है, वही हमारे लिए पतन का कारण बन जाता है। हमारी ये संस्कृति हमें आत्मज्ञान का दर्शन कराती है। हमारी संस्कृति हमें दूसरों का की सहायता करने का हमें दर्शन देती है। तो हम अपना जीवन पहले श्रेष्ठ बनाएं। अपना जीवन जब हम श्रेष्ठ बनाते हैं तो हमें सबका जीवन श्रेष्ठ दिखाई देने लगता है और हम सबके जीवन को श्रेष्ठ बनाने पे काम करने लग जाते हैं। जैसे जिस कंपनी के पास जैसे प्रोडक्ट्स होंगे वो वैसे ही प्रोडक्ट्स तो बनाएगी। जैसे उसके पास में जैसे मशीनें होंगी, जैसे उसके पास में रॉ मटेरियल होगा, वैसे ही वो प्रोडक्ट्स बनाती है। जितनी अच्छी कंपनी होगी उतने अच्छे प्रोडक्ट्स बनेंगे। ये बिल्कुल सिंपल सी बात है ना। जितनी अच्छी कंपनी, जितने अच्छे रॉ मटेरियल, उतना ही अच्छा उसके प्रोडक्ट्स बनते हैं। तो हमारा जीवन अगर जितना अच्छा होगा, हमारे जीवन से दूसरे का कार्य भी उतना अच्छा होगा, उतनी सहायता भी उतनी अच्छी होगी, दूसरों की मदद भी उतनी अच्छी हम कर पाएंगे। तो सबसे पहले हमें खुद को अच्छा रखना है, खुद को अच्छे मार्ग पर चलाना है, खुद को अच्छे सही सात्विक इस दर्शन पर चलाना है। हमें खुद को ही सबसे पहले महान बनाना है। बिल गेट्स की एक बात याद आ रही मुझे। उन्होंने ये कहा था कि अगर आप एक दिन के लिए, एक घंटे के लिए सुखी होना चाहते हैं तो आप गाने सुन लो, डांस कर लो, ये कुछ ऐसे ही खा पी लो, एक घंटे दो घंटे के लिए आप सुखी हो जाओगे। लेकिन आपको एक दिन के लिए सुखी होना है तो कहीं घूमने निकल जाओ, पिकनिक में चले जाओ, आपको एक दिन का थोड़ा सा आनंद सुख मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एक हफ्ते के लिए सुखी होना तो कहीं यात्रा में चले जाओ, थोड़े से लंबे टूर में चले जाओ। एक महीने के लिए सुखी होना है तो आप थोड़ा सा और कहीं भ्रमण करने के लिए निकल जाओ, कुछ और थोड़ा सा प्रोग्राम इत्यादि कुछ कर लो। अगर आपको लिए कुछ वर्षों के लिए सुखी होना तो कुछ वर्षों के लिए आप पैसे इकट्ठा कर लो, बैंक बैलेंस अच्छा जमा कर लो, तो कुछ वर्षों में आप सुखी रह जाओगे। जब तक वो आपके पास पैसे हैं तब तक आप खाओगे पियोगे, कोई आपके पास पैसा है तो आपकी भी कोई मदद कर देगा, आपकी कोई सहायता कर देगा। जैसे आपके पास पैसे खत्म हुए, आपका जीवन खत्म हुआ। लेकिन अगर आपको जीवन भर सुखी रहना है, जीवन भर आनंद में रहना है, तो आप अपने काम से प्यार करो। कितनी बड़ी बात बोली उन्होंने। सबसे बड़ी बात और ध्यान देने वाली बात यहीं पर है कि अगर आपको जीवन भर सुखी रहना है तो आप अपने काम से, अपने कार्य से प्यार करो। उस पे आपको, जब आपके कार्य में आपको आनंद आने लग जाएगा, क्योंकि जो महान व्यक्ति होते हैं, जो बड़े व्यक्ति होते हैं, जिनको आप बड़ा आज समझते हैं, देखते हैं, तो वो बड़े व्यक्ति कब बनते हैं? जब वो अपने काम से, अपने कार्य से प्यार करते हैं। तो हम भी आज से ही, इसी क्षण से शुरुआत कर सकते हैं कि हम अपने काम से प्यार करें।
जब हमें अपने काम में प्यार होने लग जाएगा, हमें अपने काम में आनंद लगने लग जाएगा, फिर वो काम हमें काम नहीं, वो हमें इंजॉयमेंट वो हमारे लिए हो जाएगा। फिर हमें किसी गाने की, हमें किसी पिकनिक की, हमें किसी खाने पीने की और हमें किसी बैंक बैलेंस की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वो तो सिर्फ बाद का काम है, वो तो होता रहता है, वो तो चलेगा ही, वो तो हो जाएगा, अपने आप हो जाता है। लेकिन जो मूल है, अगर जैसे कि कैसे हो जाएगा अपने आप, देखो कैसे हो जाएगा। जैसे अगर एक वृक्ष है, अगर उस वृक्ष को आपको पूरा वृक्ष आपको लेना है, उसमें फल हैं, फूल हैं, पत्तियां हैं, डाले हैं, सब कुछ लेना है आपको, तो उसको आप, आप एक एक पत्ती को तोड़ने लग जाओगे तो क्या आप उसको इकट्ठा कर पाओगे? कितना समय लग जाएगा, बहुत समय लगेगा आपको। एक एक फल, एक एक पत्ती, एक एक डाले, उसको अगर बहुत विशाल वृक्ष है तो ये दुनिया, ये जीवन बहुत विशाल है। इसको इकट्ठा करने के लिए, इसको लेने के लिए आपको वृक्ष का कैसे करना पड़ेगा? आप उसको जड़ से निकालो। अगर आप जड़ सहित उस वृक्ष को निकाल लोगे ना, तो सारा वृक्ष आपके हाथ में आ जाएगा। लेकिन अगर आप एक पत्ती, एक फूल, एक डाले ऐसे लेकर के आप करोगे तो काफ़ी समय लग जाएगा और शायद आप पूरा वृक्ष नहीं ले पाओगे। तो ये जीवन का आनंद ऐसा ही है, ये जीवन ऐसा ही है। अगर आप एक एक चीज़ को अपनाओगे कि मुझे इससे सम्मान मिल जाए, मुझे इससे प्रतिष्ठा मिल जाए, मुझे ये पैसा मिल जाए, ये बैंक बैलेंस मिल जाए, मेरे को ये खुशी मिल जाए, इसमें कहीं पे भी कुछ नहीं मिलने वाला। लेकिन जिस दिन आपको अपने काम में आनंद आने लग जाएगा, हर एक काम को आप एंजॉय से करने लग जाओगे, हर एक काम को आप अपना आनंद से करने लग जाओगे, उसी में आपको काम में ही आपको खेल दिखाई दे, अपने काम में ही संगीत दिखाई दे, आपके काम में ही यात्रा दिखाई दे, आपके काम में ही आपको पिकनिक दिखाई दे, आपके काम में ही आपको पैसा दिखाई दे, तो उस दिन आप देखना आप पूरे वृक्ष की जड़ को समेट रहे हो और आपका जीवन बहुत सुखी हो जाएगा, बहुत आनंदमय हो जाएगा और फिर आपको किसी भी चीज़ की चिंता करने की आवश्यकता नहीं होगी। सेवा संसार की और भजन और प्यार भगवान का। तो आज के इस सत्र का सबसे मेन जो सार है तो ये है कि हम अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाएं। हमारा जीवन विचारों का परिणाम है, हमारा जीवन विचारों से बनता है, तो हमारे विचार सात्विक वाला होना चाहिए। सात्विक वाला घड़ा हमें उठा करके रखना है अपने अंदर, पीना है उसको, और हम अपने जीवन को महान बनाते हुए इस संसार की सेवा करते हुए अपने कार्य में आनंद लेना है।
और किसी कार्य में नहीं, अपने कार्य में हमें आनंद लो, अपने कार्य आनंद से करो, जिसके लिए जो हमारे लिए काम निर्धारित है अपने काम को श्रेष्ठता से करो और अपना जीवन, अपने विचार को श्रेष्ठ रखो, हमारा जीवन श्रेष्ठ बनेगा। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेणाधिगच्छति। तो श्रद्धा से हम अपने काम को करें, श्रद्धावान होकर के हम जीवन को बहुत अच्छे से हम जी सकते हैं, बहुत अच्छा बना सकते हैं। ओम नमस्ते।